तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं साल 2016 में रिलीज हुई एक Turkish horror movie alamat i kiyamet की स्टोरी को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। फिल्म की शुरुआत में हमें एक प्रेग्नेंट औरत को दिखाया जाता है जो कि किसी से डरकर भाग रही होती है और उसके हाथ में एक चाकू भी था, जिसके बाद वो औरत भागते हुए एक बिल्डिंग की छत पर पहुंच जाती है, जिसका पीछा कुछ लोग कर रहे थे जिन्होंने लाल हुडीज पहनी हुई थी। अब उन लोगों को अपनी तरफ बढ़ता हुआ देखकर वो औरत उस छत से नीचे कूदकर अपनी जान दे देती है, जिसके साथ ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। अब अगले सीन में हम एक मस्जिद में एक इमाम को देखते हैं जिसको कोई एक अनजान आदमी धमका रहा होता है, क्योंकि वो उस मस्जिद को तुड़वा कर यहाँ पर मॉल बनवाना चाहता था और वो उस इमाम से कहता है कि तुम्हारे पास फैसला करने के लिए ज्यादा समय नहीं है। अब हमें दूसरे सीन में एक लड़की को दिखाया जाता है जिसका नाम एलिफ होता है। दरअसल एलिफ का अपनी उम्र से बड़े आदमी जिसका नाम जैन था उसके साथ अफेयर चल रहा होता है, जो कि बहुत ही अमीर आदमी था, इसीलिए वो एलिफ की हर छोटी बड़ी जरूरतों का ख्याल रखता था, जिसे एलिफ अक्सर एक होटल में मिलने के लिए जाया करती थी। हालांकि एलिफ को ये पता था कि जैन शादीशुदा है और वो कभी भी अपनी वाइफ को डाइवोर्स देकर उससे शादी नहीं करेगा, लेकिन फिर भी वो उसकी हर जरूरत पूरी करने के साथ साथ उसे खुश भी रखता था, इसीलिए एलिफ उसके साथ इस रिलेशनशिप में है। अब एक दिन जैन एलिफ को एक अपार्टमेंट में एक फ्लैट दिखाने के लिए लेकर जाता है, जिस अपार्टमेंट में ऊपर जाने के लिए कोई भी सीढ़ी नहीं थी, बल्कि सिर्फ एक लिफ्ट के जरिए ही बिल्डिंग में ऊपर या नीचे आया जा सकता था। और इस लिफ्ट के बगल के ग्राउंड फ्लोर पर एक सीढ़ी थी, लेकिन वो भी नीचे बेसमेंट की तरफ जाती थी, जो जगह किसी अनजान ग्रुप ने ली हुई होती है, जहां पर किसी भी बाहर के आदमी को जाने की इजाजत नहीं थी। इसके बाद एलिफ थर्ड फ्लोर पर जाकर फ्लैट को देखती है, जो कि उसे बहुत ही पसंद आता है, इसीलिए जैन उसे वो फ्लैट और एक गाड़ी गिफ्ट करता है, जिससे एलिफ बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है और वो उसी दिन उस फ्लैट में शिफ्ट हो जाती है। लेकिन इस बिल्डिंग में हर जगह कुछ बहुत ही अजीब ट्रायंगल साइंस पिक्चर्स और हर फ्लैट में एक one eye triangle show piece भी रखा हुआ था, जो कि आपको भी जाना पहचाना लग रहा होगा, मगर इन सब के असली सच के बारे में हमें इस मूवी के लास्ट में जानने को मिलेगा। और साथ ही जब एलिफ यहाँ पर शिफ्ट हुई तो उसे यहाँ पर कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था। उसे अक्सर कुछ आवाजें सुनाई देती थी, पर जब भी वो उन आवाजों को सुनने की कोशिश करती थी वो बंद हो जाया करती थी। अब हम एलिफ की पड़ोसी फुसुन को देखते हैं, जो कि एलिफ को अपने घर पर डिनर के लिए इनवाइट करती है। इसीलिए एलिफ उस रात फुसुन के घर पहुंचती है, जहां पर वो फुसुन के पोते डोरुक से मिलती है, जिसके चेहरे पर किसी तरह के घाव का निशान था। अब एलिफ देखती है कि उसके फ्लैट की तरह ही फुसुन के फ्लैट में भी वही ट्रायंगल साइंस डेविल पिक्चर्स वगैरह होती हैं, जिस पर फुसुन एलिफ से बताती है कि इस बिल्डिंग के हर फ्लैट में ये सब चीजें पहले से ही मौजूद हैं। तभी एलिफ को डिनर करते करते उल्टी जैसा महसूस होता है, जिस पर वो तुरंत भागकर अपने फ्लैट में जाती है, जहां पर उसे वॉमिटिंग होती है और साथ ही उसे चक्कर भी आते हैं। अब उसी रात एलिफ को कुछ नाइटमेयर्स भी आते हैं, जिनके कारण से वो ठीक से सो नहीं पाती। इसीलिए एलिफ अब अगले दिन डॉक्टर के पास जाती है, जो कि उसे बताते हैं कि वो फोर वीक प्रेग्नेंट है ये सुनकर एलिफ को समझ नहीं आता कि आखिर वो क्या करे, क्योंकि पहले ही चार हफ़्ते गुजर चुके थे। अगर उसने जल्दी ही अबॉर्शन नहीं करवाया तो उसे बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती थी, जिसके लिए अब उसे जैन से इस बारे में जल्दी से बात करनी होगी। अब बातों ही बातों में एलिफ को पता चलता है कि आज की डेट अठारह अप्रैल की है, जिस डेट को वो सुनकर चौंक जाती है, क्योंकि उसे जहाँ तक याद है जब उसे ये दिक्कत हुई थी तब पच्चीस मार्च था और साथ ही तीस मार्च को एलिफ का बर्थडे भी था, जो दिन वो जैन के साथ बिताना चाहती थी और किस तरह से उस दिन के साथ साथ और भी दिन निकल गए उसे कुछ भी याद ही नहीं था और उसको कुछ भी समझ नहीं आ रहा था आखिरकार उसके साथ हो क्या रहा है। इसीलिए अब वो वहाँ से निकलकर सबसे पहले जैन को कॉल लगाती है, जिसका नंबर नॉट रीचेबल आता है और उससे एलिफ की बात नहीं हो पाती। अब एलिफ वापस अपने अपार्टमेंट में जाती है, जहां लिफ्ट में उसे एक और लेडी मिलती है जो कि उसी बिल्डिंग में रहती थी, जिसका नाम गुनुल होता है। और हम गुनुल की बातों से जान पाते हैं कि वो एलिफ से एक हफ़्ते पहले ही मिल चुकी है, जिस बारे में एलिफ को कुछ भी याद नहीं होता। और आगे गुनुल जाते वक्त एलिफ से कहती है कि उसको एक बेबी बॉय ही होगा, मतलब कि गुनुल एलिफ की प्रेगनेंसी के बारे में सब कुछ जानती है। अब जब एलिफ अपने फ्लैट में जाती है तो वहां उससे मिलने के लिए डोरुक आता है, जो कि एलिफ से कहता है कि फुसुन उसकी ग्रैंड मदर नहीं है। और इससे पहले कि वो इससे आगे कुछ बोलता वहां पर फुसुन आ जाती है, जिसके आते ही डोरुक वहां से भाग जाता है। अब फुसुन एलिफ से कहती है कि वो डोरुक की बातों का ध्यान न दे, उसके साथ खेलने वाला यहाँ कोई नहीं है, इसीलिए वो लोगों का ध्यान खींचने के लिए इस तरह का झूठ बोलता रहता है। आगे फुसुन एलिफ से कहती है कि वो ये सब बातों का स्ट्रेस न ले, क्योंकि उसकी इस कंडीशन में स्ट्रेस उसके लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। मतलब कि गुनुल की तरह ही फुसुन को भी एलिफ की प्रेगनेंसी के बारे में सब कुछ पता था। डैम, आखिर यहाँ चल क्या रहा है। अब उसी रात जब एलिफ सो रही होती है तब एक डिमोनिक स्पिरिट उसे हॉन्ट करती है, जिसे डर कर एलिफ काफी तेज से चिल्लाती है, जिसके साथ वो पता नहीं कैसे अपने आप को फैक्ट्री में अपने बॉस के सामने पाती है, जिस पर एलिफ को लगता है कि शायद वो कोई सपना देख रही थी। मगर जब वो बाहर आकर अपने कलीग अली से बात करती है तो उसे पता चलता है कि आज की डेट फोर्टीन्थ मई है, जो जानकर एलिफ के होश उड़ जाते हैं, क्योंकि फिर से लगभग एक महीना बीत चुका था और उसे इस बारे में कुछ भी याद नहीं। जिसके बाद हम देखते हैं कि एलिफ जिस बाथ टब में नहा रही होती है उसका पानी खून में बदल जाता है, जिससे वो बहुत ही ज्यादा घबरा जाती है। इसीलिए वो अगले दिन फिर से डॉक्टर के पास चेकअप कराने के लिए जाती है, जहां उसे पता चलता है कि फिर से एक महीना बीत चुका है और आज की डेट पंद्रह जून की है। यहाँ पर एलिफ को कुछ समझ नहीं आता है कि आखिर उसको वक्त बीतने का कुछ पता क्यों नहीं चल रहा है। जिसके बाद एलिफ डॉक्टर से अबॉर्शन कराने के बारे में पूछती है, जो कि उसे बताते हैं कि अबॉर्शन करवाने के लिए अब बहुत देर हो चुकी है। साथ ही वो एलिफ से कहते हैं कि जब वो पिछले हफ्ते उनसे चेकअप करवाने आई थी तब वो उस बच्चे को लेकर बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव और खुश लग रही थी, तो फिर वो अबॉर्शन क्यों करवाना चाहती है, जिस पर वो डॉक्टर को सब कुछ बता देती है कि आखिर पिछले कुछ दिनों से उसके साथ क्या चल रहा था। तो डॉक्टर इस पर एलिफ को एक साइकेट्रिस्ट का नंबर देते हैं और उससे उन्हें मिलने को कहते हैं, और एलिफ बिल्कुल ऐसा ही करती है, जहां पर पहुंचकर वो साइकेट्रिस्ट को सब कुछ बताती है, जिस पर डॉक्टर उससे कहते हैं कि प्रेगनेंसी की वजह से डिप्रेशन और एंजाइटी होना आम बात है और साथ ही वो अकेले रहती है, जिसकी वजह से उसे वक्त का पता नहीं चल रहा है और वो एलिफ को मेडिसिन देकर आराम करने के लिए बोलते हैं। अब एलिफ देखती है तो उसे उस डॉक्टर के यहाँ भी वही ट्रायंगुलर साइन लगे हुए दिखाई देते हैं। अब एलिफ पूरी तरह से कंफ्यूज हो गई थी कि आखिर उसके साथ हो क्या रहा है और वो फिर से जैन को कॉल लगाने की कोशिश करती है, मगर उसका फोन नहीं लगता। इसीलिए एलिफ अब अली से जाकर मिलती है और उससे वो ये सारी बातें शेयर करती है। तो अली उसे किसी तरह से जैन को सब कुछ बताने को कहता है, इसीलिए इस बार जैन को वो लैंडलाइन पर कॉल लगाती है और फाइनली जैन से उसकी बात होती है, जिसे वो अपनी प्रेगनेंसी के बारे में बताती है, जो सुनकर जैन बहुत ही ज्यादा खुश होता है और कहता है कि वो अभी तो उससे मिलने नहीं आ सकता क्योंकि वो किसी काम से दूसरी कंट्री में जा रहा है, पर वो एलिफ के लिए बहुत सारे पैसे भेजेगा। जहां पर हम देखते हैं कि ये सब जैन की वाइफ सुन लेती है, जिस चीज को वो बर्दाश्त नहीं कर पाती क्योंकि उसका और जैन का कोई बेबी नहीं था। इसीलिए जैन की वाइफ उस रात एलिफ से मिलने के लिए पहुंचती है और उसको इस शहर से दूर जाने के लिए कहती है और अगर एलिफ ने उसकी बात नहीं मानी तो उसके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। इसके बाद जैन की वाइफ उस बिल्डिंग से अपने घर जाने के लिए बाहर आती है, जिस दौरान उस पर एक हमला होता है और यहाँ पर जैन की वाइफ मारी जाती है। इधर अली एलिफ का मूड ठीक करने के लिए उसे एक क्लब में लेकर आता है, पर यहाँ पर एलिफ को उसके पड़ोसी भी दिखते हैं जो कि हर जगह एलिफ का पीछा कर रहे थे। इसीलिए अब एलिफ वहाँ से उनसे छुपकर निकल जाती है और उसी रात एलिफ को फिर से वही डिमोनिक स्पिरिट हॉन्ट करती है, जिसके अगले ही पल एलिफ खुद को डॉक्टर के चैम्बर में पाती है। और आज की डेट 10 अगस्त की थी, जहां पर डॉक्टर उसका चेकअप करते हैं और उसे बताते हैं कि इस महीने वो चौथी बार चेकअप के लिए आई है, जिसके साथ हर बार उसके पड़ोसी फुसुन और गुनुल भी आते थे। अब फिर से एलिफ अगले ही पल अपने आप को फ्लैट में पाती है, जहां वो देखती है कि उसका पेट और भी ज्यादा बड़ा हो चुका था और उसके सामने टीवी पर न्यूज चल रही थी, जिसमें दिखाया जा रहा था कि पिछले कुछ दिनों से पूरी दुनिया में कई सारे नेचुरल डिजास्टर हो रहे थे और ऐसा लग रहा था कि दुनिया में कयामत आने वाली है। उसी वक्त एलिफ को अली का कॉल आता है, जिससे उसको पता चलता है कि आज ट्वेंटी सितंबर है, मतलब कि एक महीना और बीत चुका था। आगे अली एलिफ को बताता है कि जिस फ्लैट में वो रहती है उसमें पहले एक कपल रहता था, जिसका एड्रेस उसने किसी तरह से निकाल लिया है और फिर दोनों उनके घर जाते हैं, जहां पर उन्हें एक आदमी मिलता है जो कि बहुत ही अजीब बिहेव कर रहा था। पर वो एलिफ और अली को बताता है कि उसकी पत्नी भी प्रेग्नेंट थी जब उसने उस फ्लैट से कूदकर सुसाइड कर लिया था। मतलब कि जो मूवी की शुरुआत में हमने प्रेग्नेंट औरत देखी थी वही इसकी पत्नी थी। अब उस आदमी के घर एलिफ नोटिस करती है कि वहां भी वही ट्रायंगुलर साइन थे, जिसके बाद दोनों अली के घर आकर इन साइंस के बारे में इंटरनेट पर रिसर्च करते हैं, जहां पर उन्हें पता चलता है कि ये सब इल्यूमिनाती के सिंबल हैं, जो कि एक तरह का सैटेनिक कल्ट है। और हालांकि दोस्तों आपने इस चीज को पहले ही नोटिस कर लिया होगा, हालांकि इस मूवी में इल्यूमिनाती कल्ट का बस एक ही मकसद दिखाया गया है कि वो सेटन को इस पृथ्वी पर लाना चाहते हैं। अब जब अली और एलिफ इस बारे में रिसर्च कर रहे होते हैं तो वहां पर हम एक डिमोनिक स्पिरिट को खड़ा हुआ देखते हैं। अब ये सब जानने के बाद एलिफ को अपने फ्लैट में जाने से डर लग रहा था, इसीलिए अली उसे अब अपने घर में आकर रहने के लिए कहता है और इसीलिए अब एलिफ अपना सामान लेने के लिए अपने घर जाती है, जिसके निकलते ही वो डिमोनिक स्पिरिट अली को भी जान से मार देती है, जिसकी मौत की खबर सुनकर एलिफ काफी ज्यादा डर जाती है क्योंकि उसके पास अब जैन के अलावा कोई और दूसरा सहारा नहीं था। इसीलिए वो जैन के घर उससे मिलने के लिए जाती है, जहां उसे पता चलता है कि एक्सीडेंट की वजह से जैन मारा जा चुका है। अब एलिफ को कुछ भी समझ नहीं आता है, इसीलिए वो एक इमाम के पास जाकर उससे मदद मांगती है क्योंकि उसे लग रहा था कि उसके फ्लैट में कुछ तो सही नहीं है। ये वही इमाम होता है जिसे हम मूवी की शुरुआत में दिखाया गया था। वो इमाम एलिफ को बताता है कि इस घर में कोई भी दिक्कत नहीं है, बल्कि एलिफ ही कर्स्ड है क्योंकि उसके ऊपर इल्यूमिनाती का पूरा कंट्रोल है। और तभी एलिफ अचानक से एक डीमन से पोजेस हो जाती है, जिससे इमाम वहां से डर कर चला जाता है और हमें यहाँ पता चलता है कि एलिफ इसी इमाम की बेटी है। अब इमाम के जाने के बाद एलिफ अपने बच्चे का अबॉर्शन करने के लिए यहाँ से भागने की कोशिश करती है, पर उसके ऊपर वही डिमोनिक स्पिरिट हमला कर देती है और साथ ही फुसुन भी एलिफ का रास्ता रोककर उसे वहां से नहीं जाने देती। अब एलिफ जब अपने फ्लैट में अकेली होती है, जब उसे फिर से वही आवाजें सुनाई देने लगती है जो कि उसके अलमारी के पीछे से आ रही थी। इसीलिए एलिफ उस अलमारी को हटाकर देखती है, जहां दीवार के पीछे उस पार उसे एक सीढ़ी मिलती है जिसे उठाकर एलिफ बेसमेंट में पहुंचती है, जहां पर वो देखती है कि वहां पर किसी तरह के कल्ट के लोग रिचुअल परफॉर्म कर रहे थे जिन्होंने रेड हुडीज पहनी हुई थी। मतलब ये अनजान ग्रुप कोई और नहीं बल्कि इल्यूमिनाती ही थे, जो कि इस बिल्डिंग के बेसमेंट में ही अपने रिचुअल्स और मीटिंग वगैरह किया करते थे। अब यहाँ पर एलिफ को कुछ और भी औरतें दिखाई देती हैं जिन्हें इन लोगों ने हॉस्टेज बनाया हुआ था। जब एलिफ ये सब देख रही होती है तो कोई अचानक से उस पर हमला करता है और साथ ही एलिफ को एहसास होता है कि जैसे कि उसकी आंख में कुछ चुभ रहा है। जिसके बाद अगले सीन में एलिफ की जब आंख खुलती है तो वो खुद को एक बेड पर बंधा हुआ पाती है और उसको पता चलता है कि आज इकतीस दिसंबर है और आज ही के दिन उसकी डिलीवरी होने वाली है, जहां पर उसे फुसुन और गुनुल के साथ वो डॉक्टर भी दिखाई देता है जो कि सभी इल्यूमिनाती के मेंबर होते हैं। अब इसी वक्त एलिफ को पता चलता है कि ये सब उसके साथ उसके पिता ने किया है, क्योंकि उन्होंने नौ महीने पहले किसी कारण की वजह से इल्यूमिनातीस को अपनी बेटी का सेक्रीफाइस किया था। इसीलिए एलिफ अब इल्यूमिनाती की प्रॉपर्टी है और वो आज एक सेटन को जन्म देने वाली है। अब वो डॉक्टर एलिफ को एक इंजेक्शन देता है जिससे एलिफ थोड़ा सा अनकॉन्शियस हो जाती है। तभी वहां पर हम उस इमाम को देखते हैं जो कि एलिफ को बचाने की कोशिश करता है, पर इससे पहले कि वो कुछ कर पाए एक डिमोनिक स्पिरिट आकर उसे जान से मार देती है। अब मौका देखकर एलिफ किसी तरह से वहां से भागने की कोशिश करती है, जहां से वो उसी लिफ्ट में पहुंच जाती है। तभी वहां उसका सामना एक डिमोनिक एंटिटी से होता है और फिर हम देखते हैं कि एलिफ उसी लिफ्ट में एक बच्चे को जन्म देती है जो कि असल में सेटन होता है। सेटन के पैदा होते ही वहां पर हम जैन को देखते हैं जो कि मरा नहीं था बल्कि जिंदा था और वही इस इल्यूमिनाती कल्ट का हेड भी था और ये सब उसी का प्रिपेयर किया हुआ प्लान था, क्योंकि अब एलिफ ने सेटन को जन्म दे दिया है तो अब इन्हें उससे कोई भी लेना देना नहीं, इसीलिए जैन अपने हाथों से एलिफ को जान से मार डालता है। इसके बाद हमें स्टार्टिंग का वही सीन दिखाया जाता है जहां पर हम एक आदमी को इमाम को धमकाते हुए देखते हैं जो कि कोई और नहीं बल्कि जैन ही था, जो कि इमाम को सात दिन का समय देता है इसलिए इमाम उस बिल्डिंग में जाकर इल्यूमिनाती से मदद मांगता है, जिसके बदले इल्यूमिनाती उसे कुछ सेक्रीफाइस करने को कहते हैं। तो इमाम खुद को सेक्रीफाइस करना चाहता था, पर इल्यूमिनाती को कोई फीमेल चाहिए थी, क्योंकि एक फीमेल ही किसी नई जिंदगी को इस धरती पे लाने का जरिया होती है। इसीलिए इन्हें सेटन को धरती पर लाने के लिए एक फीमेल चाहिए थी। इसीलिए इमाम ने अपनी बेटी का सेक्रीफाइस किया, पर उसे क्या पता था कि जिस जैन से बचने के लिए वो इल्यूमिनाती के पास आया था, वही जैन उस इल्यूमिनाती कल्ट का हेड था। इसलिए जब इमाम को अपनी गलती का एहसास हुआ तो वो अपनी बेटी को बचाने के लिए आया, पर डील तोड़ने के कारण सेटन ने उसकी जान ले ली और ये सब इमाम ने सिर्फ मस्जिद को बचाने के लिए किया था। और आखिर में एलिफ की आंख इसलिए फोड़ी गई ताकि वो सेटन को जन्म देने के लिए पूरी तरह से तैयार हो सके, क्योंकि वन आई का मतलब ही इल्यूमिनाती होता है। और मूवी में पूरी तरह एलिफ को टाइम का इसलिए पता नहीं चलता था क्योंकि डॉक्टर शायद उसे किसी तरह का इंजेक्शन दिया करते थे, जिसे एलिफ ज्यादातर समय हिप्नोटिसिस स्टेट में रहती थी। और या तो ये हो सकता है कि सेटन के उसके अंदर होने के कारण वो सेटन के वश में हो, क्योंकि उसके चारों तरफ सिर्फ इल्यूमिनाती और सेटन के ही सिंबल थे, इसीलिए उसे टाइम का ज्यादा पता नहीं चलता था। पर मूवी में इसका एक्सप्लेनेशन नहीं दिया गया। और अगर डोरुक की बात की जाए तो वो उसी औरत का बच्चा था जो कि शुरुआत में मारी गई, जिसने मरने से पहले अपने बच्चे को जन्म दे दिया था, पर उसके सुसाइड करने के कारण उसका बच्चा सेटन बनकर पैदा नहीं हो पाया। तो दोस्तों ये था हिंदी एक्सप्लेनेशन alamat i kiyamat movie का। तो एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पे करें ऐसी और भी वीडियोस पाने के लिए।